अब तक हम पढ़ चुके हैं कि वक्ता जो है वह मरकर नर्क से बोल रहा है। कारण क्या है कि वे जब तक धरती पर थे उन्हें बोलने का अधिकार नहीं था, तो इसीलिए वे मूर्ति पूजा करने वाले जो अंधविश्वासी हैं, आ, वे कहते हैं कि तुम लोग क्या करते हो, जो लोग व्यक्ति जो जीवित रहते हैं उनका आप तिरस्कार करते हो और जब वही इंसान जो है वह मर जाता है तो उसका आप सत्कार करते हो, उसके कब्र पर क्या है चिराग जलाते हो, तरह तरह के फल देते हो, मूल देते हो, भोजन जो है परोस कर उसको उसके कब्र पर मतलब जो लाश है उसके सामने बहुत कुछ आदर सत्कार के साथ उसका क्रियाकर्म किया जाता है। पर वही इंसान क्या है वह भूख के कारण मरता रहता है, बिलखता रहता है। ठीक है, इसीलिए वक्ता जो है वह मरकर कहाँ से बोल रहा है, नर्क से बोल रहा है। वह क्या करता है, आम जनता जो है लोगों को क्या करता है, वह अपने विचार वह प्रकट करता है। मगर मुझे क्या पड़ी थी कि ज़िंदगी भर बेजुबान रहकर यहाँ नर्क के कोने से बोलता, भला उसे क्या ज़रूरत थी, वे तो ठीक ही थे, काफ़ी खुश ही थे नर्क में, फिर उन्हें बोलने का कोई अधिकार नहीं था, बोलने की आवश्यकता नहीं थी, मगर फिर भी वे क्या करते हैं, मुंह खोलते हैं। पर यहाँ एक बात ऐसी सुनी कि मुझ अभागे की मौत को लेकर तुम्हारे यहाँ के बड़े-बड़े लोगों ने चकचक हो गई। क्या हुआ, मुंह खोलने का कारण यही है कि उनके मृत्यु को लेकर, मतलब यहाँ पे वक्ता जो है वह भूख के कारण मरे थे और उनकी मृत्यु को लेकर संसद में काफ़ी बातें चली थी, हलचल मच गई थी। और ये लेकर यहाँ तक स्वर्ग में भी क्या है, बही खाता में भी बहुत कुछ लिखा गया है, जिसके कारण उनसे रहा नहीं गया और वे मुंह खोलने के लिए क्या है विवश हो जाते, इसीलिए वे क्या है वहाँ से बोलते हैं। मैंने <clears throat> सुना कि तुम्हारे यहाँ के मंत्री ने संसद में कहा कि मेरी मौत भूख से नहीं हुई, मैंने आत्महत्या कर ली थी। पर यहाँ पर क्या है, जब उन्होंने सुना कि उनकी मृत्यु का कारण क्या है, आत्महत्या, मतलब यहाँ पर जब वही खाता में देखा गया, भगवान के यहाँ स्वर्ग में क्या देखा गया कि रिपोर्ट भेजा गया है, धरती से रिपोर्ट भेजा गया है कि उनकी मृत्यु क्या है, आत्महत्या के कारण हुई है, तो उन्हें अच्छा नहीं लगता। तब वे क्या है, आ, वे प्रतिवाद करने के लिए ही वह मुंह खोलते, क्योंकि स्वर्ग में तो सबकी सुनी जाती है, चाहे अमीर हो या गरीब, सभी को बोलने का अधिकार है, भगवान के सामने सभी बराबर हैं। इसीलिए वह क्या करते हैं, अपना मुंह खोलते हैं और वे कहते हैं कि भाई मेरी मृत्यु तो भूख के कारण हुई थी, पर वहाँ पर कहीं भी भूख की बात क्या है मेंशन नहीं है।
इसीलिए वे क्या करते हैं, अपना मुँह खोलते हैं। मैंने उसमें क्या लिखा था, मेरी मृत्यु क्या है, भूख से नहीं हुई, मैंने आत्महत्या कर ली है। ये बात सुनकर क्या है, उन्हें अचरज होता है। वे कहते मारा जाऊँ और खुद की मौत का जिम्मेदार है। एक तो मैं मारा गया और मौत का जिम्मेदार भी मुझे ही को ठहराया गया। भूख से मरूं और भूख को मेरे मारने का श्रेय ना मिले। अन्न अन्न की पुकार करता मर जाऊँ, मैं अन्न अन्न पुकारते हुए मर गया और मेरे मरने के कारण में भी अन्न का नाम ना आवे। मैं मरा क्या, भूख के कारण अन्न अन्न करता हुआ मारा गया, मगर कहीं भी अन्न का नामो निशान तक नहीं है। लेकिन खैर मैं यह सब भी बर्दाश्त कर लेता। तो यह सब भी क्या है, वक्ता बर्दाश्त कर लेते, क्योंकि किस लिए, क्योंकि ज़िंदगी भर उन्होंने तिरस्कार ही क्या है का स्वाद उन्होंने लिया है। ज़िंदगी भर उन्हें क्या है, तिरस्कार ही मिला है। ज़िंदगी भर तिरस्कार का स्वाद लेते लेते सहानुभूति मुझे उसी प्रकार अरुचिकर हो गई जिस प्रकार शहर के रहने वाले को देहात का शुद्ध घी। तो क्या है, आ, उन्हें तो कभी भी क्या है, ज़िंदगी भर उन्हें कभी भी किसी से सहानुभूति नहीं मिली, ठीक है, इसीलिए उन्हें आ, कोई फ़र्क नहीं पड़ता था। लेकिन आज ही एक घटना और यहाँ इस लोक में घट गई, मगर फिर भी वे मुंह नहीं खोलते, जैसे थे उसी में खुश थे। मगर एक ऐसी घटना घट गई जिसके कारण वे मुंह खोलने के लिए बाध्य हो गए। और वह घटना क्या थी वही हम आगे पढ़ेंगे। हुआ यह कि स्वर्ग और नर्क के आ, की जो दीवार अलग करती है, स्वर्ग और नर्क के बीच में एक दीवार थी, उसकी सेंध में से आज सवेरे मेरे कुत्ते ने मुझे देखा। तो क्या है, कुत्ते ने कहाँ से देखा? स्वर्ग और नर्क के बीच से जो बीच में जो सेंध थी वहाँ से कुत्ते ने देखा, मुझे देखा और कुर कुर करके प्यार जताने लगा। फिर क्या है, वहाँ से प्यार जताने लगता है। और मेरे आश्चर्य और शोभ का ठिकाना ना रहा कि मैं यहाँ नर्क में और मेरा कुत्ता उस ओर स्वर्ग में। तो उसे बहुत आश्चर्य होता है कि ये जो बीच में दीवार है, दीवार के उस पार मेरा कुत्ता है, वह स्वर्ग में है और मैं यहाँ पर नर्क में हूँ। तो ये बात उसे काफ़ी आश्चर्य रहा। दोनों एक साथ क्या है, एक साथ रहते थे, दोनों एक साथ मरे, ठीक है। तो फिर उन्हें बहुत आश्चर्य होता कि भाई कुत्ता जो है वह तो उसे स्वर्ग क्यों मिला और मेरे को नर्क क्यों मिला। यह कुत्ता मेरा बड़ा प्यारा कुत्ता है। तो वक्ता कहता है ये कुत्ता तो मेरा काफ़ी वफादार कुत्ता है, युधिष्ठिर के कुत्ते से अधिक। तो युधिष्ठिर का जो कुत्ता था, जो उनके अंतिम समय तक उनके साथ था, तो युधिष्ठिर के कुत्ते से भी वफादार। वे कहते हैं जब से मेरी स्त्री एक धनी के साथ भाग गई थी तभी से यह कुत्ता मेरा संगी रहा। तो कुत्ता जो है हमेशा इनके साथ रहा, पत्नी उनकी छोड़कर चली गई।
ऐसा कि मेरा साथ ही कि क्या पत्नी जो है एक धनी सेठ के साथ भाग गई, मगर कुत्ता जो है वफादार कुत्ता वह नहीं भागा। कभी मुझे छोड़ा नहीं इसने, बगल का सेठ इसे पालना चाहता था, सेठानी तो इसे बेहद प्यार करती थी, पर यह मुझे छोड़कर नहीं गया, लुभाया नहीं। मगर फिर भी क्या है, बगल का सेठ था, काफ़ी अच्छा खासा उसे खाने को भी मिल जाता, मगर फिर भी जो कुत्ता है वह उसे छोड़कर नहीं गया। सेठानी चली गई, मतलब उनकी जो पत्नी थी वह सेठ जी के साथ भाग गई, ठीक है, वहाँ पर अच्छा रहेगी इसीलिए अच्छा भोजन भी मिलेगा, धनी व्यक्ति था इसीलिए वह भाग गई, मगर कुत्ता जो है फिर भी वह नहीं भागा। सो मुझे सुखी हुआ कि वह स्वर्ग में आनंद से है। तो इस, इस बात का उसे अच्छा लगा कि चलो भाई मेरा कुत्ता, वफादार कुत्ता, वह स्वर्ग में है। पर मेरे अपने प्रति किए गए अन्याय को तो भुलाया नहीं जा सकता, पर उनके साथ प्रति जो अन्याय हुआ कि उन्हें नर्क मिला, यह बात उन्हें हजम नहीं हो रहा था कि भाई कुत्ते को स्वर्ग मिला, इस बात का मुझे बहुत खुशी है, मगर मेरे को क्यों नर्क मिला, ये बात उसे हजम नहीं हो रहा था। और भाई ये तुम्हारा मृत्यु लोक तो है नहीं जहाँ फरियाद नहीं सुनी जाती, तो इसीलिए वह सोचते हैं यहाँ पे तो क्या हमारे धरती में फरियाद नहीं सुनी जाती मृत्यु लोक में, पर हमारे यहाँ मतलब स्वर्ग मतलब सॉरी भगवान के यहाँ तो क्या है, सभी की फरियाद सुनी जाती है। जहाँ फरियादी को ही दंड दिया जाता है, वहाँ फरियाद करने जाओ धरती में तो क्या उन्हीं को दंड मिल जाता है। जहाँ लाल फीते के कारण आग लगने के साल भर बाद बुझाने का ऑर्डर आता है, आग लग जाती है, बुझाने का ऑर्डर क्या है, मतलब इतना स्लो है, सब कुछ के लिए क्या ऑर्डर के लिए जाना पड़ता है। सरकारी दफ्तर जो है इतना ढीला हो गया है काम, मतलब क्या है, अगर तुम कोई केस लड़ते हो तो उसका फैसला होते होते साल बीत जाता है। यहाँ तो फरियाद तुरंत सुनी जाती है। सो मैं भगवान के पास गया, पर क्या है यहाँ पर मतलब दूसरे लोक में जहाँ पर भगवान है वहाँ पर तो फरियाद साथ साथ सुना जाता है, फैसला भी साथ साथ होता है, इसीलिए वे कहाँ जाते हैं, भगवान के पास जाते हैं और कहते हैं हे भगवान, पृथ्वी पर अन्याय भोग कर इस आशा से यहाँ आया कि न्याय मिलेगा। तो वे क्या है, इस आशा से क्या है भगवान के पास आए कि यहाँ पर न्याय मिलेगा, इसीलिए वे भगवान के पास आते हैं। पर यह क्या कि मेरा कुत्ता तो स्वर्ग में और मैं नर्क में, पर यहाँ भी मेरे को न्याय नहीं मिला। मेरे कुत्ते को स्वर्ग मिला और मेरे को क्या है नर्क मिला। धरती में तो मेरे साथ अन्याय हुआ ही और यहाँ भी मेरे साथ अन्याय हो रहा है, यह बात मेरे बिल्कुल भी हजम नहीं होता। जीवन भर कोई बुरा काम नहीं किया। वक्ता कहता मैंने ज़िंदगी में कोई बुरी बुरा काम जो है मैंने कभी नहीं किया। भूख से मर गया पर चोरी नहीं की, मैंने कभी चोरी नहीं की। भूखा था, भूख लगी मगर फिर भी मैंने चोरी नहीं की। किसी के आगे मैंने कभी हाथ भी नहीं फैलाया। और कुत्ता जैसा कुत्ता होता है, कुत्ता तो कुत्ता होता, कुत्ता कभी इधर मुंह देता कभी उधर, जहाँ भी कुछ मिल जाए तो खा लेता है, ठीक है। आ, तो और कुत्ता तो जैसा कुत्ता होता है वैसा ही तो यह है।
कई बार आपका भोग खाते पीटा। यह तो क्या है, भगवान के सामने जो प्रसाद चढ़ाया जाता है वहाँ पे भोग खाते हुए यह कुत्ता पीटा और इसे आपने स्वर्ग दे दिया। भगवान का प्रसाद चोरी करते हुए खाते हुए मतलब पिटा गया, ठीक है, पर मैंने कभी चोरी नहीं की, इसके बावजूद क्या कुत्ते को स्वर्ग मिला और मेरे को नर्क मिला। मैंने तो कभी चोरी नहीं की, कभी अन्याय नहीं किया, बुरा काम नहीं किया, तो फिर मेरे को नर्क क्यों मिला और कुत्ते को स्वर्ग क्यों मिला? तो यही प्रश्न वे क्या करते हैं, भगवान से पूछते हैं। आशा करते हूँ यहाँ तक आपको समझ में आया होगा। तो अभी जो है मैं आपको पार्ट फोर अगले पार्ट में समझाऊंगी। धन्यवाद।